जी स्लाम अलेकुम आज जो हज भोवन में मीटिंग हो रही है उसके अंदर हमारे रौव भाई जो हज कमिटी के चेर्मेन है और हमारे सी-ओ सर्फराज साव भाई और हमारे एजाज भाई इस तरह से सभी जुमेदार जो हज कमिटी के मेंबर है और यहां पर जुमेदारी से जो भी जुमेदारी लिए हैं सभी मिलके एरपोर्ट पे विजिट किये थे एरपोर्ट में इंतिजाम किस तरह के है वलके वहां पे देख के आए वहां के आफिसर्स से वहां के जुमेदार लोगों से एरपोर्ट के लोगों से कस्टम के लोगों से इस तरह से सभी विजिट किये हैं हम वहां पे सिस्टम पूरा लगबग लगबग 99% ठीक है जहां पे नमास पढ़ने के लिए वजु खाने लेडिस जेंट्स के लिए मेडिकल टीम के लिए और कस्टम इमिर्गरिशन इस तरह से पूरे चीज़ें हम पर्सनली विजिट किये हैं कुछ अपने आखों से जाके देखे हैं तो पूरा चीज अच्छी तरीके से वहां पे होके हैं तो उसी तरह हज भौन में भी हम आके यहां पे भी पूरे फैसलिटिस पूरे ओके हैं क्योंकि सीम कल साथ बजे सिद्रा मैजी से यहां के चीफ मिनिश्टर सिद्रा मैजी से उद्गाटन है हज हज हाजी भाई जो जा रहे हैं कल का परग्राम और डिप्टी सीम डीके साथ को अभी बुलाएं हैं इस तरह से यहां के एरे के एम्मेले और मिनिश्टर बहरे गोड़ा जी किष्णा बहरा गोड़ा जी इस एरे के आते हैं और एम्मेले मिनिश्टर है तो हमारे जनाब यूटी खादर साथ जो हुनेबल स्पीकर है वो भी आ रहे हैं और हमारे जनाब जमीर रहिमात खान साथ जो हाउजिंग मैनेटी एंड वक्फ मिनिश्टर वो भी आने वाले हैं इस तरह से सभी एम्पी एंड एम्मेलेस और मौजीस और उम्मा क्राइम भी आने वाले हैं तो इस तरह से बेंगलूर सिटी से बहुत से जुम्यदार लोग भी यहां पे रहेंगे तो आज चुप छोटा सा आप लोगों को बुला के जो डॉल्लप्रिंट का काम हुआ वताना बुलके आपको बुला हैं इसके लिए और आपके तरफ से भी प्रेस मीडिया के तरफ से अगर कोई सजेशन है तो लेके क्योंकि पिछली बार कुछ प्राब्लम्स हुए थे इस बार नई होना बुलके वो पुरा आडवांस में हम रडी किये हैं ने वो तो पहले भी हमारे एक चार दिन पहले भी मीटिंग हुई जब बताय चुके हैं कमसे 15-20 रार लोग जनरल पब्लिक जो भी गेस्ट को हाजी भायों को छोड़ने के लिए वो लोग आएंगे हर साल की तरह यहाँ पर हमारे मिनिस्टर जमीर रह्मात खान साब उन्हों अपने पर्सनल अपने तरफ से इंतिजाम किये हैं के 15-20 अजार डेली जितने भी लोग आएंगे उनको खाने का इंतिजाम और जाजाँ फेसलिटीस जो चीज़ होना चाहिए उनको लैटरी इन बात्रोम जो भी तकलिफ ने होना बलकि वो पूरे इंतिजाम किये हैं और हमारे हज भावन के तरफ से गो गोवर्मेट अफ करनेटा का के तरफ से भी कई इंतिजाम किये गए हैं तो ऐसा कोई प्रब्लम ने होगा और फस्सक्षाइं पांच फ्लैट जा रहे हैं और हर फ्लैट में 500 बाधि जाएंगे जारे हैं या बाहर के हैं रहे है जिस जीज सरह से उनका नमबर अलोट हुआ है उस तरह से वो लोग जाएंगे पिछले बार क्या हो गया था एक टाइम दो ढई हजार हाजी भायों को बुला दिये थे और तीन बड़े फ्लाइट से और एक रिजन क्या था कोईट का वो कोईट का इंजेक्शन के लिए भी पहले ही बुला दिये थे दो दिन पहले तो उसके वज़े से थोड़ा इंतेजाम प्राब्लम्स हुए थे लेकिन इस बार एक सिस्टम से बुलाए हैं तो वो प्राब्लम नहीं होंगे और फेसलिटीज बहुत से बढ़ा दिये हैं जिस तरह से लाश्ट टाइम मैं समस्तों पच्छिस्ती बाटिन बातरूम थे तो इ दूसरे चीज़ें कई चीज़ें लिए हैं वो तो हज कमिटी के तरफ से हो रहा है वो तो बहुत ही क्लासवन अच्छा खाना होगा आजी भाईयों के लिए इस प्रस्ट जो है ना पांच फ्लैट जाएंगे बाखी डेली तीन फ्लैट जाएंगे लाजडे चार डेट टोटल 22 को चार फ्लैट है और टोटल 51 फ्लैट से बीदर और गूलबरगे के हाजी भाईयों तो हैड़ बास से करके कि है उनको क्योंकि हाड़ाबाद नजिक होता है तो उनको सभी को हाड़ाबाद कर से जाएंगे जे क्योंकि अब तो हम वो गेस्ट बन के आएंगे आने के टाइम उतने डिमेंड सकना ठीक नहीं रता आलड़ी में आडवास में जाके हम हम डिमेंड रखके एक पांच करोड रुपे शंक्शन लिया हूं में और फाइल सी हम लिखे हैं पांच करोड इमेडिट रिलीस करो बलके तो फाइनस डिपार्टमेंट को जाको है फाइल हज डिलोप्मेंट में हज में जो भी प्रोग्राम्स को जो भी मेंटेनेंस यहां पर जो भी एक्समेंस होंगे उसके लिए हाजी भायों के लिए तो भी जो भी सिस्टम है हमारे इंडिया का और सौधी गोर्मेंट का वो फालो करने के लिए और हमारे देश के लिए और हमारे करनाटा के लिए दुआएं करें कि यहां बहुत ही अमान, शान्ती, प्यार, डॉलोप्मेंट हो हम सब के लिए नौजवानों के लिए यही तो भी मतलब आपको हज मिनिश्टर बने का मौपा मिला और इस उम्मेदारी को आप कैसे लिए यह बहुत बड़ा मुकाम हमको दिया है गुदा ने तो इसके लिए हमारी कोशिश है कि पूरी बहुत ही अच्छे तरीके से करें और पहले से भी हम 15-20 साल से हज कमिटी से हज क्याम से जुड़े वे थे तो हर बार हमारे विजीट तो कुछ छोटे मोटे खिदमात होते थे लेकिन हमको भी पताने कि इतनी बड़ी जुमेदारी मिलेगी और ब चेर्मन भी इधर से हैं जी सर जी सर जी सर अच्छा कांबनेशन है अच्छा रहता है तो अब तो रव भाई पहले से लास्ट पिछली बार भी हम आई थे और हमारे सरफ्राज भाई भी बहुत ही अच्छी आफिसर है तो बहुत ही प्रीकॉशन लेके हम लोग जौब दर न करने बार रहे हैं है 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 जो आएंगे उनके साथ लोग आते हैं चोड़ने के लिए उनका इंट्रेंस सिर्फ गेट तक है या फिर वंदर आना चाहते हैं तो मुश्किल हो जाएगी तो उसके लिए आएंगे था बार ने लास्टाम जो है इंतजामात जो है चार-पांच दिन से अन्रवनिस्टर जो है यहां पर आके इंतजामात की जो भी इंस्पेक्शन से कर रहे हैं जो हाजी यहां से जारे हैं उनके लिए क्योंके लास्टाम जोड़े मुश्किलात हुए आपको जानत तो पहले दिन की पांच फ्लाइट है, बाकी की जो है तीन फ्लाइट जा रहे हैं, तो हर दिन यहां पर साड़े चार सो हाजी यहां से रुखसत होंगे, यहां से और स्टेज बा स्टेज जारें तो हमको यहां पर दिक्कत नहीं है, हम अरड़ी एजास भी ने इसका एक्शन के लिए लगाए हैं, और अंदर भी इस परच्छे और बाकी के अंदर पूरे देड़ सोल टॉलिट जैसे मिनिस्ट साब ने कहा है, इसके अलावा हमारे वॉलेंटर्स भी इदर हैं, काम कर रहे हैं, जो लास्ट टेम के जो खामियां थी, उस खामियां को हैना दूर करने के हम लोग इसलिए काम किया है, तो तीन बार मिनिस्ट साब इदर विजट कर चुके हैं, और आप जानते होगे कि इस बार लोगों की तैदाद भी ज्यादा होगी जो इनाउगरेशन प्रोग्राम के लिए आने वाले जो लोग हैं, तो उसके लिए हम लोग उन्हें क्या है, ह कोई लास्टेम की जो दिक्कत है वो नहीं आएगी तो सब इंतजाम हम लोगों ने कर रखा है तो हाजी के जो रिष्टेदार है उनसे गुजारिश है कि वह हज कैम्प में ही रहें जो भी हाजी जाना मिलना चाहते हैं वह कैम्पे जाके उनको मिलेंगे तो वहां पर खाना न गेट्स में मार्शल्स लगा रखे हैं पोलिस वाले मार्शल्स रहें गे तो बरे महरोबानी सब मुझे को आपरेट करें और रहना हजवाँ की जूगि लास्टेम हम लोगों जो अलाव करने के बाद बहुत टौलेट्स को गंदा करना या इसको थोड़ पोड़ करना बहु इस बार तो बोर्वेल ही लगा दिया है अलाव दिला इस बार कोई प्राब्लम नहीं होगा जैसे हम बताया थे के लास्टेम जो थी वो हम लोगों से करना ही सब्सक्राइब और इसके साथ हर दिन धाई हज़ार लोग आने तो बहुत मुश्किल का काम था तो अलाव दिला ह कि अग講, नहीं पनाया और हम लोगो ने ये सवाल थैट, तो गर्मेंत ऑफ हमारी जो प्राब्लम से उद्या ने भी उप्राब्लम के उनको समझा और उनको अप्रिशेट किया और उनने कहा कि हम लोगो इस जो प्राब्लम सौल्व करिगे गलो कि ये उखलाएबे सॉड़ यहारा रहे हैं। तो अफल्फिलय। opना अन्साद सब्सक्राइनुकित चाहता है। इंशाला जरूर इसको पितने पहले पहुंचना है और क्या उनके भी रूम फिसलिटी तो जो फे बैंगलोड के हाजी उनके लिए अगर रहना चाहे तो कोई तिक्कत नी है तो हाजी बैंगलोड के हाजी जो है वह है ना फाइस सवें एट आवर्स पहले आसकते हैं तो उसमे क्या होता है कि उनके लिए आसान होता हमारे लिए आसान हो जाता है काम तो फिर भी अगर मैंक्सिमुम कितना हो जेर तक पहुं से पहुं से पहुं से पहुं से पहुं से पहुं से तो आना जा ज़रूरी है विकास यहां से जाने के लिए महां पर ही त्री आवर्स पहले जाना सरफरास खान साहब अभी हमारे साथ रहिम खान साहब जो है एरपोर्ट का इंस्पेक्शन किये जिस एरपोर्ट के इंस्पेक्शन में वहां के बेल्स वाले कस्टम वाले और हमारे विस्तरा एरलाइस वाले तमाम लोग मौजुद थे, रहिम खासाब के सदारत में वहाँ पे इंस्पेक्शन किया गया, तमाम चीजें तयार हो रहे, लगबग 90% चीजें रेडी हैं, और अभी 10% कुछ बाखी है, वो भी तयारी हो रहे, जैसा के कस्टरम का जो मशीन्स होते हैं, वहाँ पे वो तयार क किये हैं, जो हमारा लगेज हजी का जाना है, वहाँ का हजी का ब्रॉक रड़िई हो आ है, इसके सास्थ जो वहाँ के decisions कि शोडने जाएंगे, जो में उनके सास्थ जो लोगा आएगे, वहाँ पे उनकी लिए अलग से शेड मारा गया है, वहाँ पे केंटिम लगाई हैं हमारे मिनिस्टर साथ इंस्टफिक्शन किया है और भी महाँ के जियो FC जुम्मेंदार वो बहुत हैं को भी कुछ YOU SP होते टायमें लोग को बता चले कि कि हां कर के तर्मिनल लगाा गया है वहाँ पे भी डिसीजन बताने के लिए हमारी यो साब और मुनिस्टर साब भी बताएं वो भी एक तयार हुआ है दूसरा एरपोर्ट का टर्मिनल आर्मस्ट हमारा रेडी हो चुका है और दूसरा अलब्दल्ला कल जो छे तारिकों इनागरेशन होने वाला है हमारे ऐरहिम खास साब के था रख दारत रहेगी और उसके चीफ गेस्ट सियफ सिदरामर्याजी डिप्री सियफ डिके शुकुमार्जी और हमारे वफ के और मुर्सिप हमारे हौजिंग गे मिनिश्र जनाब जाहिमीर खास साब स्पीकर यूटी खदर साब और तब मिनिस्टर्स मलस कल उनकी मौझूद्गी रही उनकी मौझूद्गी में कल साथ बज़े इसका इड़ोगरेशन होने वाला है और जिस इड़ोगरेशन में लगबख मैं समझ तो पच्छी से तीस सार लोग आने की तादात रहेगी और कल का जो बताए फलाइट का जो पैसेजने रहेंगे पाच फलाइट लगबख साड़े साथ सो आजी जाएंगे आल्मस्त 50% बैंगर के हाजी रहेंगे 50% स्राउणिंग में रहेंगे उन लोग का आले के लिए अपने टाइपिंग शोडिल भी बता दिया है कि किस टाइम उनको रिपूटिंग होना है बिफोर एट ओट पहले उननों यहां पर रहना है उसका भी हमने इंतिजाम पूरा किया है जितने भी हमारे वाइलेंटर्स काम कर रहे हैं वो पूरे वाइलेंटर्स आज इसे ही रेडी है और हाजी भी आना चालू हुआ है हजबहुन में जितने हमारे 100 जो रूम से लगबग 600 हाजी लोग को रहने का अच्छा से हमने इंतिजाम किया के टेमे कुछ प्राबलम में वाइलेंटर्स का वगरा अब पूरा रेडी है तो अलहम दो ला जिस साल अच्छा से अच्छा हमारे हजज कमिटी मेंबर्स मिनिस्टर्स हमारे स्टाफ ईयो साफ सभी बिल के अच्छा से अच्छा हम लोग इंतिजाम करें कि मरकजी हूकूमत से कोई आ रहा है जी मरकजी हूकूमत से चेंटर्ल गवर्मेंट से सुमित ईयरान जी को इन्विटेशन दिया है अभी मैंने उनके प्रियों उसको बात किया हूँ लगबख साम तक वो लोग का अन्फार्मिशन देते बोला है और हमारे सेंटरल हज कमिटी कि चेर्मेन कोटी साब से भी बात रही है वो भी इंशालला कल के उस फंक्शन में इनाउगरेशन में रहेगे ठीक थांक यू